Hello friends, I am Sumitra and welcome to TET Manthan. तो ये हमारे कुछ EVs के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में, और ये हमारा थर्ड वीडियो रहने वाला इस सीरीज़ का। इससे पहले हम लोग कुछ क्वेश्चंस को ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। एंड वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं ज़रूर आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगी कि अगर आपको सीरीज़ पसंद आती है, आपको कंटेंट पसंद आता है, तो ज़रूर आप अपने सभी फ्रेंड्स के साथ में शेयर करें ताकि हम जल्दी से जल्दी जो है एक लाइव इंटरेक्शन कर पाएँ, एक लाइव क्लासेस जो है वो स्टार्ट कर सकें। ठीक है, स्टार्ट करते हैं आज का डिस्कशन हमारा। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, people who have been living in the forest for at least 25 years have a right to the forest land and what is grown on it. This is mandated by, यानी कि जो व्यक्ति जंगल में कम से कम 25 सालों से रह रहे हैं उनका उस जंगल की भूमि पर और उसमें पैदा की जाने वाली वस्तुओं पर अधिकार होता है। ये आपका जनादेश जो है वो किसके द्वारा दिया गया है? ठीक है, the Indian forest act 1927, भारतीय जंगल अधिनियम 1927, the right to forest act 2007, जंगल अधिकार अधिनियम 2007, the land acquisition act 1894, भूमि अधिग्रहण अधिनियम, या फिर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑर्डर्स यानी कि संविधान अनुसूचित जाति आदेश संशोधन विधेयक 2012। तो I hope कि आपने अपना आंसर अभी तक लगा लिया होगा और इसका आंसर रहेगा सेकंड, क्योंकि हमारी एनसीईआरटी जो है वो यही बताती है हमें कि जंगल अधिकार अधिनियम या फिर कानून 2007 क्या कहता है कि कानून आदिवासियों को जंगल पर उनका हक दिलाता है जो कम से कम 25 सालों से जंगल में रह रहे हैं, तो उनका उस जंगल पर और वहाँ पर जो चीज़ें पैदा की गई हैं उस उन पर उनका क्या है, हक है। और ये सब चीज़ें क्यों है, ग्राम सभा के अंडर जो है वो आती है, जंगल बचाने का काम भी उनके अंडर आता है। ठीक है, तो ये आपकी एनसीईआरटी कहती है। सेकेंड क्वेश्चन है आपका, a teacher gives picture of different animals to his students and ask them to colour the animals that do not live in their houses. The objective of this activity is to develop. एक शिक्षक जो अपने विद्यार्थियों को बहुत सारे पशुओं के चित्र देता है, उन चित्रों पर रंग भरने को कहता है जो हमारे घरों में नहीं रहते हैं। इस क्रियाकलाप का क्या उद्देश्य है, क्या डेवलप करना चाहता है जो टीचर है वो। ठीक है, क्रिएटिविटी है, ऑब्जर्वेशन है, क्लासिफिकेशन है, डेटा कलेक्शन है, यानी सृजनात्मकता, अवलोकन, वर्गीकरण या डेटा संग्रहण। ठीक है, तो ए सी डी होगा, ए बी सी होगा, ए बी डी या फिर बी सी डी होगा आपका। ठीक है, तो इसका आंसर क्या रहेगा अगर हम देखें इस क्वेश्चन को, तो बच्चा जो है ऑब्वियसली बात है कि वो क्लासीफाई करेगा कौन से एनिमल उसके घर में है और कौन से एनिमल उसके घर में नहीं है जिसमें उसे कलर करना है। कलर भी करेगा तो ऑब्वियसली उसकी क्रिएटिविटी यूज़ होगी। ऑब्जर्व करेगा, वो चीज़ों को देखेगा, ऑब्जर्व करता है कि कौन से एनिमल उसने देखे हैं अपने घर में और कौन से नहीं है, ऑब्जर्वेशन भी आएगी। लेकिन डेटा कलेक्शन वाली यहाँ कोई बात है, उसको कोई डेटा जो है वो कलेक्ट नहीं करना है यहाँ पर। ठीक है, तो आंसर क्या रहेगा, ए बी सी जिसमें है, यानी कि सेकंड नंबर हमारा क्या रहेगा, आंसर रहेगा। नेक्स्ट पे बढ़ जाते हैं। एंड इग्रेट जो है आपका sits on the buffalo because, बगुला जो है वो भैंस पर बैठता है, ये आप देख रहे हैं बगुला जो है वो भैंस पर बैठता है, वो क्यों बैठता है। ठीक है, तो क्यों बैठता है, the egret sits on the buffalo for fun, यानी कि मनोरंजन के लिए बैठता है। The buffalo helps him helps in the transportation of the egret from one place to another, यानी कि भैंस जो है वो बगुले को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने में मदद करती है।
The egret wants to scare the buffalo, buffalo को डराना चाहता है, या फिर the egret and the buffalo have symbiotic relationship, यानी कि बगुला और भैंस में सहजीवी का संबंध है। बिल्कुल ठीक बात है, ये सारे ऑप्शन बेतुके से हैं। बगुला और भैंस का सहजीवी का संबंध है। सहजीवी क्या होते हैं? जो दो जीव एक दूसरे पर आश्रित होते हैं, एक दूसरे पर डिपेंडेंट होते हैं किसी तरीके से। तो यहाँ क्या है, कुछ इंसेक्ट्स होते हैं भैंस की जो स्किन होती है उसके ऊपर, जिनको ये बगुला जो है वो खा जाता है, जिससे इसकी स्किन को राहत मिलती है। ठीक है, इस तरीके से ये आपका आंसर है। नेक्स्ट है आपका पिचर प्लांट जो है, नेपथनीज जिसको कहा जाता है, नेपंथीज जिसको कहा जाता है, उसके बारे में कुछ स्टेटमेंट्स है, तो हमें बताना है कि कौन सा ठीक है। Is not found in India, यानी भारत में नहीं पाया जाता है। Cleverly traps and eats frogs, insects and mice, यानी कि मेंढक, कीड़े मकोड़ों और चूहों को चालाकी से खा जाता है फंसा करके। Emits sound of high pitch of attract insects, यानी कि कीड़े मकोड़ों को आकर्षित करने के लिए उच्च तारत्व की ध्वनियाँ निकालता है, यानी कोई सॉन्ग गाता है। Has, has mouth covered with tiny hooks, यानी कि टाइनी हुक्स जो है वो उसकी छोटी छोटी कांटियों से ढका हुआ होता है, इसका मुंह जो होता है। ठीक है, तो ये आपके तीनों ही ऑप्शंस जो है वो गलत है। आपका ऑप्शन क्या रहेगा, cleverly trap the eat frogs, insects and mice. ये आपका होता है, ये एनसीईआरटी का ही स्क्रीनशॉट है आपका। ये होता है आपका पिक्चर प्लांट। इसके बारे में दो तीन चीज़ें और जान लीजिए कि कुछ और बदल करके दे दे तो पता होना चाहिए। यहाँ क्या होता है, There are some plants which trap and eat frog, insect and even mice. The pitcher plant Nepenthes is one such plant. It is found in Australia, Indonesia and Meghalaya in India. अब ये कई बार पूछ लिया जाता है कि ये कहाँ पाया जाता है, तो ये कहाँ पाया जाता है, Australia, Indonesia and Meghalaya in India. ठीक है, it has a pitcher like shape and the mouth is covered by a leaf. The plant has a special smell that attract the insect to it. ठीक है, when the insect land on the mouth to the plant, ठीक है, तो उसके बाद क्या होता है, ये इसको क्या करता है, बंद कर लेते है। जैसे इंसेक्ट यहाँ आकर बैठती है ये अपने मुंह को बंद कर लेता है, और ये तरीका है इसका हंट करने का। तो ये सारी स्टेटमेंट्स आप याद रखिए कि कुछ बदल कर भी दे दिया जाए आपकी स्टेटमेंट में तो आपको पता होना चाहिए। ठीक है, women's are weaker than man, यानी कि महिलाएं पुरुषों की तुलना में कमज़ोर होती हैं, ये क्या है आपका मिथ है, यानी कि भ्रम है, मिथक है, साइंटिफिक तथ्य है यानी कि वैज्ञानिक तथ्य है, या फिर स्टीरियोटाइप है, या फिर सुपरस्टिशन है। बिल्कुल ये आपका क्या रहेगा, स्टीरियोटाइप रहेगा। कोई भी इस तरीके की स्टेटमेंट आती हो जिसमें कि आपका किसी एक जेंडर को कैरेक्टराइज किया गया हो किसी तरीके से, कहीं कह देते हैं जैसे कि भाई अगर आ, कोई लड़की कहती है मुझे बास्केटबॉल कहना है, खेलना है, और उसको कहा जाए कि तुमसे ना हो पाएगा, है ना, आपसे नहीं हो पाएगा, भाई बास्केटबॉल लड़कियों की बस की काम नहीं है। ठीक है, लड़कियों का काम है घर में खाना बनाना, या फिर बॉयज़ ने अगर पिंक कलर की कोई ड्रेस पहनी हुई तो उसको कह दिया जाए कि क्या लड़कियों जैसे कलर पहने हुए हैं। ये सारी चीज़ें क्या है आपकी स्टीरियोटाइप है, क्योंकि ये क्या है रूढ़िबद्ध धारणा बनी हुई है कि ये चीज़ जो है वो लड़कियां कर सकती हैं, ये चीज़ लड़कियों को पहननी है, ये चीज़ लड़कियों को कहनी है, ये चीज़ लड़कियों को नहीं कहनी है, ये चीज़ लड़कों को कहनी है। ये क्या है आपकी रूढ़िबद्धता है, स्टीरियोटाइप है। इस तरीके की कोई भी स्टेटमेंट आती है तो वो आपकी स्टीरियोटाइप में आती है। अगर इस तरीके से आ जाए कि भाई एक क्लासरूम में जो है टीचर जो है वो बिहेव करता है, वो लड़कियों से ज़्यादा इंटरेक्ट करता है अगर फीमेल टीचर है तो, और अगर मेल टीचर है तो वो लड़कों के साथ में ज़्यादा इंटरेक्ट करता है, लड़कियों के साथ में नहीं करता। तो ये क्या है, तो ये जेंडर बायसनेस होगा। वहाँ आप स्टीरियोटाइप नहीं कहेंगे क्योंकि एक धारणा नहीं है, वो वो बायसनेस है, ठीक है, तो उसको आप जेंडर बायसनेस कहेंगे। नेक्स्ट है आपका what purpose does group learning serve in an EVS classroom. EVS कक्षा में समूह में सीखने का क्या उद्देश्य होता है? Boys and girl can learn separately, समूह में सीखने का बात की जा रही है तो अलग अलग वाली बात कहाँ से आएगी, ठीक है। To segregate high performer and low achieving student and to do remedial teaching, यानी कम और उच्च प्रदर्शन करने वाले छात्रों को अलग करना और उपचारात्मक शिक्षण देना। To inculcate value of cooperation and working together to enable each child participating actively and learn, सहयोग के मूल्यों को लागू करना और एक साथ काम करने के लिए प्रत्येक बच्चे को सक्रिय रूप से भाग लेने और सीखने में सक्षम बनाना। To manage student easily and reduce workload, यानी कि छात्रों को आसानी से प्रतिबंधित करना और वर्कलोड को कम करना। इस तरीके के ऑप्शंस, वर्कलोड कम करना या फिर क्या है कि आप उनको सेग्रीगेट कर दो, अलग अलग कर दो कि भाई ये वाले जो इंटेलिजेंट है, ये वाले हाई परफॉर्मेंस लो परफॉर्मेंस, ठीक है, इनको अलग अलग कर देना, तो फिर ग्रुप की बात ही कहाँ से होगी। सब नेगेटिव ऑप्शन है आपके। यहाँ क्या बात की जा रही है, टू इंकलकेट वैल्यू, उनके अंदर आपको एक वैल्यूज़ को भरना है, इंकलकेट करना है। कॉपरेशन की, भाई सहयोग से कितनी चीज़ें जो है वो बेहतर हो सकती है, कितनी बेहतर लर्निंग हो सकती है अगर आप ग्रुप्स में सीखते हैं तो वो चीज़ें आपको उनके अंदर क्या करनी है, इनकलकेट करनी है। इसीलिए हम ग्रुप एक्टिविटी को क्या करते हैं, थोड़ा सा बढ़ावा देते हैं, उसको हम प्रेफरेंस देते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है an objective in which no light rays can pass through it is called. An object in which no light rays can pass through is called, यानी कि एक ऐसी वस्तु जिसमें से कोई प्रकाश किरण जो है वो गुजर नहीं सकती, वो क्या कहलाएगी, ठीक है। ओपेक कहेंगे उसको, ट्रांसपेरेंट कहेंगे, सॉरी ट्रांसपेरेंट कहेंगे या फिर कन्वेक्स कहेंगे, यानी कि अपारदर्शी, पारभासी, पारदर्शी या फिर उत्तल कहेंगे हम उसको, ठीक है। तो ऐसी वस्तु जिसमें से कोई प्रकाश किरण गुजर नहीं सकती हम उसको क्या कहेंगे, अपारदर्शी कहेंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं which of the following which of the following should not be the indicator for assessment in EVS, यानी कि निम्नलिखित में से क्या पर्यावरण अध्ययन में आकलन के लिए संकेतक नहीं होना चाहिए। Concern for justice and equality, cooperation, remembering या क्वेश्चनिंग, ये सारी चीज़ें हम EVs में कहीं ना कहीं इंक्लूड करते हैं। कोऑपरेशन का तो अभी हमने क्वेश्चन भी देखा था पीछे, न्याय और समानता के प्रति सरोकार भी, जैसे जेंडर के बारे में हमें अभी हमने बात की, स्टीरियोटाइप की, ठीक है। क्वेश्चनिंग करना, बच्चे को हम ये भी सिखाते हैं कि भाई वो क्वेश्चनिंग करे, क्वेश्चनिंग करना कहीं ना कहीं अच्छा भी है, बच्चे का इंटरेक्शन करना अच्छा है, लेकिन हम रिमेंबर को जो है याद करना, रट्टाफिकेशन, रोट लर्निंग, रिमेंबरिंग, इसको हम अच्छा नहीं मानते हैं। तो शुड नॉट की बात की जा रही है यहाँ पर, तो रिमेंबरिंग जो है इसका आंसर होगा, ठीक है। The earth is round, there is actually no up and down on the earth and it is just relative. We the people of India actually stand upside down in related to the people of. इन्होंने क्या कहा है, ये जो आपकी एक एनसीईआरटी में एक चैप्टर है सुनीता विलियम्स का, उसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन है कि पृथ्वी गोल है, वास्तव में पृथ्वी पर ऊपर नीचे कुछ नहीं होता है, केवल सापेक्ष होता है। हम भारत के लोग जो है वो किन लोगों के सापेक्ष जो है वो उल्टे हैं। अगर हम देखें पृथ्वी पर तो ऐसे कौन सा जो देश है जिसके सापेक्ष में अगर देखा जाए तो हम लोग जो है उल्टे हैं, ठीक है। लीबिया है, अल्जीरिया है, अर्जेंटीना है या अलास्का है। तो आपकी एनसीईआरटी कहती है कि अर्जेंटीना के मुकाबले अगर हम देखा जाए तो उनके सापेक्ष में भारत के लोग जो हैं वो उल्टे हैं, ठीक है। तो आप याद रखेंगे अर्जेंटीना इसका आंसर है। Kurukh is a language of the people. Kurukh जो है वो कहाँ के लोगों की भाषा है? मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश, झारखंड या मिजोरम। तो आपको पता ही होगा कुड़ुक जो है आपकी झारखंड की भाषा है। और इसका एक और क्वेश्चन क्या है, कुड़ुक जो है आपका एनसीईआरटी में इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन है कि कुड़ुक भाषा में जंगल को तौरांग कहा जाता है, या ये कह लीजिए कि तौरांग जो है वो जंगल को कहा जाता है, कुछ भी कह लीजिए, ये भी आपका क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। Read the following description of an animal and identify it. एक एनिमल, एक पशु के बारे में बताया गया है, कुछ विवरण उसको पशु को आपको पहचानना है। It looks like a bear but it is not. ये भालू की तरह दिखता है लेकिन भालू नहीं है। It is spends almost seventeen hours a day sleeping while hanging upside down on a tree branch. It eats the leaves of same tree on which it lives. It lives for about forty years. यानी कि ये भालू जैसा दिखता है लेकिन भालू नहीं है। एक दिन में सत्रह घंटे वृक्षों की शाखाओं से उल्टा लटक के सोता है। जिस वृक्ष पर रहता है उसी की पत्तियां खाता है। लगभग चालीस वर्षों तक ये जीवित रहता है। चिंपैंजी है, पांडा है, स्लॉथ है या फिर लंगूर है। बिल्कुल आपको पता ही होगा ये आपका स्लॉथ है जो कि बियर की तरह दिखता ज़रूर है। ये इस तरीके के होते हैं महाराज, ये उल्टा लटक कर ही सोता है ऐसे, है ना। तो ये आपका क्या है, बियर जैसा दिखता ज़रूर है लेकिन ये बियर नहीं है। इसको हम क्या कहते हैं, स्लॉथ कहते हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी आपका फैक्चुअल क्वेश्चन है। तो ये हमारा आज का डिस्कशन था। अगर आपको डिस्कशन पसंद आया हो तो आप इसे ज़रूर शेयर करें अपने सभी फ्रेंड्स के साथ में। अगर कोई कन्फ्यूजन हो तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिखें और आपका स्कोर भी लिखें कमेंट सेक्शन में। सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को अगर नए हैं तो, और बेल आइकन ज़रूर हिट कर दीजिए और ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर दीजिए। Thank you, keep learning, keep supporting and keep sharing.